दोस्तों, जल्द ही अब beyhadh Season 3 में नया अपडेट सामने आया है। दोस्तों, आप लोगों को बता देना चाहता हूं कि Kushal Tandon की भी beyhadh Season 3 में वापसी हो रही है, क्योंकि लोग काफ़ी समय से मुझे कमेंट कर रहे थे कि क्या Shivin narang और jennifer के साथ में Kushal Tandon फिर से वापसी करेंगे, क्योंकि beyhadh Season 1 के एक्टर हमेशा ही वो Kushal Tandon चर्चाओं का विषय बने हुए हैं। लेकिन दोस्तों, इस बात की जो कि ऑफिशियल घोषणा हो चुकी है कि beyhadh Season 3 में आपके अपने फेवरेट Kushal Tandon jennifer winget के साथ में फिर से वापसी कर रहे हैं। हालांकि ये बात भी सत्य है कि Kushal Tandon Arjun Sharma की ही भूमिका में वापसी कर रहे हैं। ये वाकई में jennifer winget के साथ में देखना दिलचस्प होगा जब Shivin narang और उनके साथ में Kushal Tandon यानी दोनों ही एक्टर एक एक्टर्स के साथ में रोमांस करते नजर आने वाले हैं। दोस्तों, ये जानकर आपको वाकई में और ज़्यादा खुशी होगी कि jennifer winget और Kushal Tandon बहुत पुराने गहरे दोस्त हैं, जो कि हर सुख दुख में ये एक दूसरे के साथ में रहे हैं, क्योंकि beyhadh Season 1 से इनकी जोड़ी को बहुत ज़्यादा पसंद किया था। beyhadh Season 2 तो बाद में आया था Shivin narang and jennifer winget का। Shivin narang का किरदार हमेशा से ही चर्चाओं का विषय बनाया था, लेकिन अर्जुन शर्मा की भूमिका निभाने वाले Kushal Tandon का नाम भी शुरू से ही चर्चाओं का विषय बना हुआ था। और एक बार फिर से jennifer winget के साथ में दोनों ही एक्टर रंग रलिया मान लीजिए या मौज मस्ती या फिर एंटरटेनमेंट, क्योंकि तीनों की तिगड़ी एक बार फिर से टेलीविज़न की दुनिया में वापसी कर रही है। साथ ही दोस्तों, आज आप लोगों को बता देना चाहता हूं कि इस बार Kushal Tandon का गुस्सा सातवें आसमान पर देखने को मिलेगा। वहीं Shivin narang भी jennifer winget जैसी हॉट एक्टर के साथ में रोमांस करते भी नजर आने वाले हैं। वाकई में ये सभी के लिए दिलचस्प होगा कि एक बार फिर से Kushal Tandon, Shivin narang and jennifer winget तीनों ही एक बार फिर से एक साथ नजर आने वाले हैं। सुनने में तो ये भी आ रहा कि जल्द ही जैसे ही प्रोमो लॉन्च होगा उसमें सभी ऑडियंस को खुद ही पता चल जाएगा। साथ ही दोस्तों, वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए एंड कमेंट करके तो ज़रूर बताइए कि आपको आखिर कितना इंतजार है beyhadh Season 3 का। Thank you.